तो हे नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको कुछ इंट्रेस्टिंग क्वेश्चन में आपको बताने वाला हूँ कि कुछ डॉक से रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं जैसे कि अपने कैसे देखते हैं या फिर उनको टिक्स होता है तो क्या करना चाहिए अगर दात और रेगुलर आप ड्रेस्ट नहीं करते तो क्या होता है ऐसे बहुत सारे जो इंट्रेस्टिंग क्वेश्चन है इस वीडियो में आपको लेने वाला हो और यह पूरी इंट्रेस्टिंग वीडियो होने वाले इसलिए प्लीज लाइक और शेर जरू करना और जिन हो उसका बार-बार आपको चेकप जरूर से कराना है डॉक्टर के पास और कभी ऐसे फीमेल डॉग अगर प्रेग्नेंट हो तो उसको अकेला बिल्कुल ना छोड़े कोई ना कोई घर का उधर रहे तो ज्यादा अच्छा रहेगा और उसकी बेबिस कितने हैं बच्चे कितन निकाल सकते हैं तो जो सेकेंड हमारा क्वेस्टेन है वह है कि आपका डॉग हमेशे आपके पास आग के बार-बार क्यों लिख करता है यानि क्यों चाटता है तो गाइस कोई बहुत सार ऐसे डॉक्स होते हैं जो कि आपके स्कीन के उपर कुछ अपने लोशन लगा या या या फिर ओईल है या फिर कभी कबार कुछ लगाने के कारण हुआ आपको जो है लिक करते है और जो दुसरे डॉक्स होते वो इसले लिक करते है ताकि उनको कुछ अटेंशन चाहिए अपके उंकी ओपर ध्यान ने देती इसले वो अटेंशन पाने के लिए भी ऐसा कर सकते ह अगर आपको ऐसा पसंद नहीं है अगर बार बार आपका डॉक करता है तो अगर आपको बिल्कुल जादा कभी ऐसा लगता है कि इरेटेट जैसा लग रहा है तो आप इसको टॉय या फिर बॉन दे सकते हैं जिसके कारण उसका ध्यान दूसरी तरब चला जाए और आपको वो बार-बार परेशान ना करें तो गया जो नेक्स्ट क्वेस्टेन है वो है कि डॉक पक्फ क्यों खाते हैं या नी जो भार की गंदगी होती है पत्तर वगएरा होते हैं कभी कवर पूटी वगएर वह क्यों डॉग या पपपी खाते य कूं एसके पीछे बहुत सा या stress में हो तभी भी ऐसी हरकत कर सकता है और ये बहुत सारे डॉक के अंदर ऐसी हरकत है पाया जाते है जैसे कि उनके behavior के अंदर भी हो सकता है या कभी कबार आपको कुछ आपकी गलती के कारण भी एक कभी कबार कोई डॉक को ऐसे आधत लग जाती है और इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको इसको devourment time to time करनी अगर आपको ऐसा लगे multi vitamin क कमी है वो भी आप दूर कर सकते और डॉक्टर को ज़रू से दिखाए ताकि ऐसे हरकत करने से उसके पेट में अंदर कुछ भी ज़्यादा problem ना हो इसलिए आप अपने डॉक्टर की राय जरूर लीजेगा और उसको रोकनी की कोशिच जरूर से किजएगा आप प्यार से और आसानी से उसे समझा सकते है ट्रेनिंग के द्वारा भी उसे समझा सकते है बट उसको मारिएगा मत ने तो वो डिप्रेस हो सकता है तो जो नेक्स क्वेस्टेन है वो यह है कि हमारे डॉक के दातों का कैसे ध्यान रखना चाहिए कितनी बाइब ब्रेस करना चाहिए अगर हम यह सब नहीं करते तो उसे क्या दिक्कत प्रॉब्लम हो सकती है तो सबसे पहले तो उसके दात से जो है वहाँ पे आपको ब्लैकनेस या फिर आप बोल सकते है चिकनाट जैसा होना चालू हो जाएगा धिरे धिरे और जैसे अगर आपका डॉब्लम खाता है प्रॉपरली दात भी साफ नहीं करता तो कभी कबार कोई दात खराब भी हो जाता है और उसके मुझे बैट स्मेल भी आना चाल हो जाएगी और बहुत सारी दिक्कत प्रॉब्लम उसे हो सकती है और कभी कबार अगर आप इसे ब्रेश करते हो जैसे कि हपते में एक बार ब्रेश करते हो तो वो काफी ज़्यादा अच्छा है और डॉप के हेल्थ के लिए भी काफी अच्छा है उसके लिए कोलगेट आता है जो डॉप के आते हैं आप यूमन्स वाले कोई भी प्रोड़क ना यूज़ करें तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि डॉप को सपने आते या फिर आपका डॉप भी ड्रीम देखता है या नहीं देखता तो guys आज जो है आपका dog भी जो है सपने देखता है हम humans के cycle के इसाप से उनकी cycle चलती ड्रीम की वो भी जरूर से देखते है और कभी-कभी आपने notice किया होगा कि जैसे वो सोते-सोते पाव हिलाते है या फिर कभी-कभी आचानक बार करने लगते है तो वो सपने देखते ही है य जब भी आप घर पे लेके आते है उसके 45 days के बाद जो है आप उसे training देना start कर सकते है उसका brain अच्छा कासा develop हो जाता है तब तक तो वो आसानी से नही नही चीजे सीखना भी शुरू कर देता है तो guys जो next question है हमार अब वो है कि जो आपकी female dog है वो कितने दीन तक hit रह सकती ह हीट पे रहती है तो guys जो आपकी female dog है वो two week तक हीट पे रह सकती है फिर उसके आगे पीछे भी हो सकता है और इसके science भी है जैसे कि bleeding और discharge से भी आप पता लगा सकते कि आपकी female dog है हीट पे है या नहीं है अगर नहीं है तो उसके कभी कबर आप डॉक्टर के पास जाके उसक अच्छा dog food भी दे सकते अच्छे diet भी उसको दे सकते और regular walk पे आपको जरूर से लेना लेके जाना है आपको और आपको डॉक्टर के पास regular check-up भी उसका जरूर से कराना है तक कि अगर कुछ आपको problem है दिक्कत आ रहे तो उसका जल्दी से solution हो जाए तो guys आशा करता है आप